नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं लीवर और किडनी के रोगों के कारण, लक्षण और उनके लिए एक अचूक रामबाण उपाय, जिसे आजमा कर आप तुरंत ही अपनी लीवर और किडनी की बीमारियों से मुक्ति पा सकते हैं। शरीर की अधिकतर बीमारियाँ किडनी और लीवर की कमजोरी या उनमें इन्फेक्शन के कारण हुआ करती है। ऐसे में इन दोनों को स्वस्थ रखने के लिए जरूरी है कि इनको साफ रखा जाए। ऐसे में देसी उपाय सबसे बेहतर है, जिसके कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होंगे और शरीर के दो प्रमुख अंग स्वस्थ भी बने रहेंगे। आइए हम बात करते हैं एक ऐसे खास पानी के बारे में जिसको इस्तेमाल में लाकर आप अपने बीमारी से मुक्ति पा सकते हैं, जिसे घर में आसानी से कोई भी बना सकता है। अगर आप इस उपाय को जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक अवश्य देखें। आज हम आपको dhaniya और kishmish के पानी के उपयोग के बारे में बताने जा रहे हैं कि कैसे इसके उपयोग से आप किडनी और लीवर के रोगों से मुक्ति पा सकते हैं। यह प्रयोग जैसे लीवर से फैट को बाहर निकालता है, उसी तरह किडनी की क्रॉनिक डिजीज से बचाए रखता है और किडनी स्टोन को बनने से रोकता है। इसमें वो सारे औषधीय गुण मौजूद हैं जो शरीर को डिटॉक्सिफाई करने के लिए जरूरी होते हैं। तो आइए आज आप कैसे इन चीज़ों का इस्तेमाल करके अपने लिवर, किडनी और पेनक्रियाज को ठीक से काम करने के लिए विवश कर सकते हैं, ये बताते हैं। ये जो प्रयोग हम बताने जा रहे हैं, इसे शरीर में जमा विषैले पदार्थ शरीर से बाहर निकल जाते हैं। यह आसान सा उपाय लीवर और किडनी के लिए बहुत ही फायदेमंद है। क्या आपको पता है लीवर हमारे शरीर के 500 से भी ज़्यादा वाइटल फंक्शन में मदद करता है, लेकिन आजकल खान-पान की गड़बड़ी के कारण लोगों में लीवर के रोग तेजी से बढ़ रहे हैं। लीवर रोगों की शुरुआत में ही कुछ संकेतों और लक्षणों को पहचान कर अगर जीवन शैली बदल दी जाए तो लीवर के रोगों से बचा जा सकता है। लीवर खराबी के लक्षण और कारण। पेट के दाहिने हिस्से में दर्द। पेट दर्द होने पर अक्सर लोग इसे सामान्य दर्द समझ लेते हैं या खाने की गड़बड़ी से होने वाला दर्द समझकर दर्द निवारक दवा खा लेते हैं। लेकिन अगर आपको पेट के दाहिने हिस्से में कुछ दिनों के अंतराल पर दर्द होता है तो ये लीवर की बीमारी का संकेत हो सकता है। ये बीमारी liver infection, फैटी लिवर या लिवर सिरोसिस जैसी गंभीर बीमारी भी हो सकती है। पेशाब का रंग पीला होना। अगर आपके पेशाब का रंग गहरा या सामान्य से पीला है तो ये भी लीवर की बीमारी का संकेत हो सकता है। अक्सर शरीर में बिलीरुबिन के बढ़ जाने के कारण पेशाब का रंग गहरा पीला हो जाता है। अगर आपको कई दिनों तक गहरे रंग के पेशाब की दिक्कत हो रही है तो जल्द से जल्द डॉक्टर से संपर्क करें। वजन कम होना।
कई बार लोगों का वजन भी बिना कारण के ही अचानक से कम होने लगता है। ये भी लीवर की बीमारी का संकेत हो सकता है। दरअसल लीवर हमारे शरीर में भोजन के पाचन से लेकर पोषक तत्वों के बंटवारे तक कई काम करता है। ऐसे में लीवर अगर ठीक से फंक्शन नहीं कर पाता तो शरीर को सभी पोषक तत्व नहीं मिल पाते, जिससे व्यक्ति का वजन तेजी से कम होने लगता है। पैर और एड़ियों में सूजन। पैरों और एड़ियों में सूजन भी लीवर के रोगों का संकेत हो सकता है। लीवर में खराबी होने पर यह स्वयं नए टिश्यूज का निर्माण शुरू कर देता है। ज़्यादा टिश्यूज हो जाने से लीवर के काम में बाधा शुरू हो जाती है और इसकी वजह से आपका रक्तचाप बढ़ जाता है। इसके कारण पैरों में एक विशेष द्रव जमा होने लगता है, जिससे पैरों में सूजन आ सकती है। आमतौर पर इस सूजन में दर्द नहीं होता। थकान और सुस्ती। थकान और सुस्ती भी लीवर में मौजूद गंदगी के कारण हो सकती है। दरअसल हमारे आहार को पचाने और इनमें पोषक तत्वों को अलग करने का काम लीवर करता है। ऐसे में अगर लीवर अपना काम ठीक से नहीं करेगा तो आहार से न तो हमें पर्याप्त ऊर्जा मिलेगी और न ही पर्याप्त पोषण। ऐसे में शरीर का थकना और सुस्त होना भी लाजमी है। शरीर में पीलापन। लीवर जब अधिक मात्रा में बिलीरुबिन नामक तत्व निकालना शुरू कर देता है तो शरीर में पीलिया के लक्षण दिखने शुरू हो जाते हैं। बिलीरुबिन एक ऐसा तत्व है जो लीवर के अंदर मर चुकी लाल रक्त कोशिकाओं के टूटने से बनता है। इसका रंग पीला होता है, इसलिए शरीर के बाहर इसके लक्षण पीलेपन के रूप में दिखते हैं। क्या है क्रोनिक किडनी के रोग? किडनी रोग को नज़रअंदाज करना कई बार खतरनाक हो जाता है, इसलिए इस रोग के भयानक रूप धारण करने से पहले ही इसका निदान किया जाना चाहिए और इसके लिए आपको इसके कारणों के बारे में पता होना चाहिए। किडनी को शरीर का संतुलनकारी अंग माना जाता है। यह शरीर में किसी भी चीज़ के कम या ज़्यादा होने को संभाल लेती है। मुख्य तौर पर किडनी नमक और पानी को संतुलित करने का काम करती है। इसके अलावा और भी कई काम जैसे ब्लड बनाना, हड्डियों को मजबूत करना यानी विटामिन डी बनाना, ब्लड प्रेशर नियंत्रित करना और टॉक्सिन यानी विषैले तत्वों को शरीर से बाहर निकालने जैसे काम किडनी करती है। किडनी रोग को नज़रअंदाज करना कई बार खतरनाक हो जाता है, इसलिए इस रोग के भयानक रूप धारण करने से पहले ही इसका निदान किया जाना जरूरी है और इसके लिए आपको इसके कारणों के बारे में पता होना चाहिए। चलिए हम आपको किडनी रोग के मुख्य कारणों के बारे में बताते हैं। किडनी खराबी के लक्षण और कारण। डायबिटीज। आज डायबिटीज एक आम समस्या बन गई है। डायबिटीज शरीर में संतुलित हार्मोन्स की कमी के कारण होती है। शरीर में एनर्जी का स्रोत शुगर स्टार्च होता है।
जब शुगर स्टार्च को एनर्जी में परिवर्तित करने वाले इंसुलिन की शरीर में कमी होती है तो डायबिटीज़ के लक्षण शुरू हो जाते हैं। शरीर में शर्करा का स्तर बढ़ने लगता है। डायबिटीज़ क्रॉनिक किडनी डिजीज होने का सबसे आम कारण है। डायबिटीज़ किडनी के फंक्शन को धीरे धीरे कम कर देता है। साथ ही शुगर की उच्च मात्रा किडनी में रक्त वाहिकाओं को नुकसान पहुंचाती है और क्रॉनिक किडनी डिजीज का कारण बनती है। हाइपरटेंशन क्रॉनिक किडनी डिजीज के होने का एक अन्य आम कारण उच्च रक्तचाप है, जिसे हाइपरटेंशन के नाम से भी जाना जाता है। उच्च रक्तचाप किडनी के कामकाज को प्रभावित करता है। भले ही किडनी की समस्या किसी और कारण से हुई हो, लेकिन हाइपरटेंशन इसे और भी खराब कर देता है। संकुचित गुर्दे धमनी। गुर्दे की धमनी किडनी के समुचित कार्य को करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। साथ ही यह किडनी के लिए रक्त वहन करने का काम भी करती है। इस प्रकार से संकुचित या अवरुद्ध गुर्दे धमनी गंभीर समस्या का कारण बन सकती है। यह क्रॉनिक किडनी की समस्याओं के सामान्य कारणों में से एक है। सोडियम का अधिक सेवन। सोडियम सीधे किडनी को प्रभावित करता है क्योंकि यह ब्लड प्रेशर को बनाए रखने में मदद करता है। बहुत ज़्यादा सोडियम का सेवन हाई बीपी को बढ़ावा देता है। इसलिए यह कहा जाता है कि किडनी से संबंधित समस्या होने पर हमें सोडियम से भरपूर खाद्य पदार्थ नहीं लेने चाहिए। डिब्बा बंद खाद्य पदार्थ, चिप्स, फास्ट फ़ूड, जमे हुए भोजन, प्रसंस्कृत पनीर स्लाइस, नमक, मसालेदार खाद्य पदार्थ और केचप, यह सभी सोडियम सामग्री के साथ पैक खाद्य पदार्थ है। लीवर और किडनी के रोगों से छुटकारा पाने का रामबाण उपाय, धनिए का पानी। धनिए को अपने डाइट में शामिल करना कोई मुश्किल काम नहीं है। आप सबसे पहले पानी में धनिए के पत्ते को डालकर उसे कम से कम 15 मिनट तक उबालें और फिर उसे एक साफ बोतल में छान कर रख लें। इसके बाद इस पानी को आप रोज कुछ दिनों तक पिएं, फिर आप देखेंगे कि आपके हेल्थ में किस तरह से सुधार हो रहा है। धनिया जो लीवर और किडनी को साफ कर देगा और इन दोनों से विषैले पदार्थों को शरीर से बाहर निकाल देगा। धनिया और नींबू का सूप, इसको बनाने के लिए ज़रूरी चीज़ों के बारे में जान लें। ताज़ा धनिया के पत्ते का एक गुच्छा, आधा चम्मच मक्के का आटा, एक चम्मच क्रीम, मिर्च पाउडर, सेंधा नमक और एक कटा हुआ नींबू। इस सूप को बनाने के लिए आप सबसे पहले धनिया के पत्तों को एक कप पानी में डालकर 15 मिनट तक उबालें और इसे अलग एक कप में रख दें। इसके बाद इसमें मक्के के आटे का पेस्ट बनाकर मिला दें। फिर इसमें क्रीम और एक चुटकी मिर्च पाउडर डालें। फिर अपने स्वाद अनुसार नमक मिलाएं और नींबू का रस मिलाकर आप इसको सेवन करें।
इस तरह से आपका यह हेल्दी और गर्म सूप तैयार हो गया। आप इसका सेवन कर डेली अपने खाने में आप लीवर और किडनी के हर रोग से मुक्ति पा सकते हैं। किडनी लीवर हो जाएंगे दुरुस्त। रोज पिए ये पानी। kishmish का पानी रोज सुबह पीने से शरीर को विटामिन, मिनरल्स ढेर सारी मात्रा में प्राप्त होता है। साथ ही इसमें शुगर लेवल भी कम होता है। इसमें प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे आपकी सुरक्षा बीमारियों से होती रहती है। kishmish और kishmish का पानी सदियों से हृदय और लीवर की बीमारी को ठीक करने के लिए प्रयोग किया जाता है। kishmish के पानी को लगातार चार दिनों तक पीने से लीवर और किडनी अच्छे से काम करने लगते हैं और शरीर में जमे विषैले पदार्थ बाहर निकलते हैं। kishmish खाने के स्वास्थ्यवर्धक फायदे। kishmish का पानी पीने से पाचन क्रिया दुरुस्त होती है, खून साफ होता है, एसिडिटी कम होती है, हृदय मजबूत बना रहता है और खराब कोलेस्ट्रॉल दूर होता है। यह सब फायदे आपको kishmish का पानी पीने के दो दिनों में ही दिखाई देने लगेंगे। kishmish का पानी आप किस प्रकार से बनाएं? दो कप पानी, डेढ़ सौ ग्राम kishmish एक पैन में साफ पानी में डालकर उबालें। फिर उसमें साफ धुली हुई kishmish डालकर रात भर ऐसे ही पानी के अंदर छोड़ दें। दूसरे दिन सुबह पानी को छान लें और दोबारा धीमी आंच पर हल्का गर्म करके खाली पेट पी लें। इसके बाद 20 से 35 मिनट तक रुकने के बाद ही आप नाश्ता करें या कुछ खाएं पिएं। ऐसा तीन चार दिनों तक करने से आपको लाभ होगा। गहरे रंग की kishmish, हमेशा गहरे रंग की kishmish ही चुनें। साफ और चमकदार kishmish में अक्सर रसायन मिले होते हैं जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होती है। इस ट्रीटमेंट को एक महीने में चार दिनों तक लगातार करें। इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है, मगर आपको शक्कर का सेवन थोड़ा कम करना होगा क्योंकि kishmish में पहले से ही मिठास है।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।